औरेकल आई केर अस्पताल ने मुरदबाद में मोत्यविन सर्जरी के एक नए युक की शुरुबात की है मोत्यविन ओपरेशन जो की अभी तक सिर्फ मोत्यविन निकालना एबम इंट्रा ओक्यूलर लेंस पे तेरो पर तक ही सिमित था अब अत्यविन तकनीक और मशीनीरी की मदद से रिफ्रेक्टिव केट्रेक्ट सर्जरी में बदल गया है समाने बाशन में यदि कहा जाए तो रिफ्रेक्टिव केट्रेक्ट सर्जरी का तादपर ये है कि मोत्यविन ओपरेशन के परशात आँखों के चश्मे की निर्भड़ता ओल्मॉस्ट जीरो हो जाती है इस मशीन से ओपरेशन करने के बाद जो आप में चश्मे का नंबर आता है वो ओल्मॉस्ट जीरो हो जाता है जिससे के आँखों में सबसे बहतरी रोशनी प्राप्त होती है मुरादवाज शेहर में मोत्यबिन ओपरेशन में आत्योधिनिक तक्नीक के प्रियोग और उच गुणवड़ता के प्रायवाची बन चुके और एकल आई केर ने आज दुनिया में उपलब्द सबसे एडवांस तक्नीक बेरियोण इमेस गाइड़ेट सिस्टम की इंस्टोलेशन कर इसे मरीजों को समर्पित किया है जो की आर्टिफिशल इंटेलिजेंस पर काम करता है या मैशीन सरजरी के दुरान हमको आख में डालने वाले लेंस के एकसेस और डिगरी पोजिशन को कैलकुलेट करके देती है किस डिगरी और एकसेस पर लेंस डालना है यह हमको सरजरी के दुरान ही पता चलता है सरल शब्दों में हम कहें कि हमारे चश्मे के नंबर पे जो डिग्री और एक्सिस का लेंस लगता है उसी तरीके से हम सर्जरी के दोरान आख में डालने वाले लेंस के डिग्री और एक्सिस हमको पता चल जाती है ये एक लोती मशीन है जो दुनिया में आखमें लैंस को डालते वक्त उसकी एक एक एक्जेक्ट पोजिशन कैलकुलेट करके हमको बताती है और एकल आई केर मुरदबाद की कमिशनरी में बेरियोन इमेज गाइडेट सिस्टम इस्तमाल करने वाला पर्थम बन गया है बेरियोन इमेज गाइडेट सिस्टम मोत्यबिन ओपरेशन को अत्यांत सटिक, सफल और परेडामी बनाता है बेरियोन इमेज गाइडेट सिस्टम एक एक करिद सर्जिकल प्लानिंग और डिजिटल इमेजिंग तकनिकों का एक कम्प्लीट सिस्टम है जिसे मोतियबिन सर्जरी के रोग्यों के लिए नेतर सर्जनों को लगातार अपने लक्षों को प्राप्ट करने में मदद करने के लिए डिजाइन किया गया है इस अपसर पर जिले पंचाइट अध्यक डॉक्टर शेफाली सिंग चुहां द्वारा मशीन का ओधगातन किया गया और इस मौके पर डॉक्टर सीपी सिंग, डॉक्टर मंजेश राठी, डॉक्टर राजेश सिंग उपस्तित रहे और उन्होंने औरेकल आई केर और डॉक्टर गिर्जेश केन की टीम को बधाई दी जिसना केसी का आज यहाँ पर ओप्रिंग होई है यह एक एलकॉन विरियोन सिस्टम है, जो की इमेज गाइड़ेट सिस्टम है, जो की आर्ट पीचल इंटेलिजेंसी पे काम करती है मशीन, इस मशीन के द्वारा हम मोतिय बिंद का जो ऑपरेशन करते हैं, उसमें चश्मे का नंबर है, वो लग बुक जीरो हो जाए इस मशीन से फाइदे हैं कि जो हब ऑपरेशन करते हैं, उसमें जो लेंस है किस डिगवी और के सैंसे पे डालना होता है और ऑपरेशन के बाद हमारा चश्मे का नंबर कितना आख सकता है, यह सब क्यालकुलेट करके बदाब कि हम एदि इस मशीन से ऑपरेशन करेंगे, तो पहले ही बदा चल जाएगा कि हमको हमारी आठ्वी चश्मे का नंबर कितना आने वागा है तो उसके according on surgery और lens को चूज करके हम operation करेंगे तो आपको operation के बाद चश्मा लगाने की बिल्कुट भी ज़रुवत नहीं है अच्छा ब्रक्राइब कम तकम कितमा खर्चा आएगा बहुत जाल्रा खर्चा नहीं है इसमें जो रूटीन खर्चा आता है उसके आट से दस आज़ार रुपे के आसपास इसे एक्स्टा गर्चार भी लैंग्स सारा आप रहाजमान से विदा भी उनफ दधर अगधर आई और यह सब्चे पहले हम ही देले बाटे हुए